हेलो फ्रेंड्स, हम लोगों में से बहुत सारे लोगों का KYC pending में, बहुत दिनों से पेंडिंग में, किसी का दो महीने से, किसी का चार महीने से, किसी का बीस दिन से, किसी का पच्चीस दिन से, इस तरीके से बहुत सारे कमेंट भी आए हैं आप लोगों के कि केवाईसी अभी तक पेंडिंग में बहुत दिन हो गए, अभी तक अप्रूव्ड नहीं हुआ है। तो मैंने आप लोगों से कहा था कि ये जो भी प्रॉब्लम अभी आ रही है पेंडिंग से रिलेटेड, फेचिंग डेटा से रिलेटेड, ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी कुछ ही दिनों में। हमें केवाईसी से रिलेटेड कुछ अपडेट देखने को मिलेगी और कुछ अपडेट तो मैंने आपको कुछ समय पहले भी प्रोवाइड किया और यहाँ पर एक और अपडेट आया है। अपडेट क्या समझिए कि सॉल्यूशन आया है। अब जितने भी लोगों का KYC pending में है बहुत दिनों से, या तो हम लोगों का केवाईसी रिजेक्ट होगा या तो हम लोगों का केवाईसी अप्रूव्ड होगा। अगर रिजेक्ट होता है, मैक्सिमम चांस है कि रिजेक्ट होगा, यानी कि हम लोग Resubmit कर पाएंगे, दोबारा से हम लोग केवाईसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे और उसके बाद हम लोगों की केवाईसी अप्रूव्ड हो जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग इस अपडेट को समझते हैं, क्या है अपडेट और कब ये हमारे पास ऑप्शन आएगा, कब हम लोग जितने लोगों का पेंडिंग में है कब हम लोग Resubmit कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर जैसे ही मेरे पास अपडेट आया था मैंने Twitter पे शेयर कर दिया था और साथ ही साथ मैंने Telegram पर भी आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। इसलिए हम आप लोगों से कहते हैं Twitter पे भी फॉलो जरूर कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ पर भी आपको अपडेट्स मिलती रहती है और Telegram को तो जरूर ज्वाइन कीजिएगा। देखिए यहाँ पर अपडेट आया है, a KYC update has been added allowing pioneers to resubmit its KYC application. Please go to Pi browser kyc.pi check and proceed to resubmit the application. तो यहाँ पर जितने लोगों का KYC pending में है तो उनके पास Resubmit का ऑप्शन आ चुका है। वैसे मैंने चेक किया था, अभी तो नहीं आया है, लेकिन हो सकता है एक दो दिन बाद या तीन चार दिन बाद हमारे पास ये ऑप्शन भी आने लगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों का KYC pending में है। और मैंने आप लोगों से कहा था कि ये जितने भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व जरूर होंगी, लेकिन हो सकता है थोड़ा सा टाइम लग जाए क्योंकि यूजर्स बहुत ज्यादा है, लेकिन प्रॉब्लम तो सॉल्व होगा ही होगा। और किस तरीके से आप Resubmit करेंगे, किस तरीके से दोबारा आप केवाईसी अप्लाई करेंगे, उसी प्रोसेस के थ्रू, जो जिस प्रोसेस से आपने केवाईसी कंप्लीट की थी, केवाईसी के लिए पहली बार अप्लाई किया था, उसी तरीके से आप दोबारा से केवाईसी को अप्लाई करेंगे। और यहाँ पर देखिए आपके सामने ऑप्शन आएगा, are you sure you want to resubmit your application, क्योंकि हम लोगों का पेंडिंग में यहाँ पर Resubmit का ऑप्शन आएगा, हमें Resubmit पे क्लिक करके उसके बाद अपनी केवाईसी को कंप्लीट करना है। और जैसे ही मेरे पास Resubmit का ऑप्शन आता है या किसी भी सब्सक्राइबर के पास आता है जिनकी केवाईसी पेंडिंग में है, तो आप लोग स्क्रीनशॉट Instagram पर शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत सारे लोग परेशान हैं क्योंकि केवाईसी पेंडिंग में ना ही अप्रूव्ड हो रही है ना ही रिजेक्ट हो रही है। लेकिन अब ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। और इसके अलावा जितने लोगों की केवाईसी कंप्लीट हो गई है उन्होंने अपना कॉइन माइग्रेट किया है, तो अभी तक उनको कॉइन अपने मेननेट वॉलेट में नहीं मिला है। तो देखिए यहाँ पर 14 डेज का पेंडिंग पीरियड बताया गया है, इसका मतलब ये है कि 14 दिन के अंदर आपका कॉइन मेननेट वॉलेट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो आप लोग 14 दिन मिनिमम आपको वेट करना पड़ेगा। उसके बाद अगर नहीं आता है तो हो सकता है कुछ इशू हो, या वैसे तो मुझे नहीं लगता कि नहीं आएगा, डेफिनेटली चौदहवें दिन तो आ ही जाना चाहिए। और जितने लोगों का पेंडिंग में है तो आप लोग चेक कीजिए पाई ब्राउजर में क्या आपका यहाँ से Resubmit का ऑप्शन आया कि नहीं। और हम आप लोगों के सामने ही एक बार फिर से चेक कर लेते हैं पाई ब्राउजर में कि केवाईसी के लिए Resubmit का ऑप्शन आया है या नहीं। तो देखिए यहाँ पर क्लिक करते हैं।
तो देखिए अभी भी रिव्यू इन प्रोग्रेस में और यहाँ पर कोई भी अभी ऑप्शन नहीं है Resubmit करने का। देखिए यहाँ पर किस तरीके से आपके सामने ऑप्शन आएगा। यहाँ पर हो सकता है गॉट it का आपका ऑप्शन है Resubmit के लिए, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा और उसके बाद are you sure you want to resubmit your KYC application, और वहां पर एक ऑप्शन होगा Resubmit का, वहां पर क्लिक करके उसके बाद हमें दोबारा से केवाईसी को अप्लाई करना होगा। वैसे यहाँ पर अभी मेरे सामने तो आया नहीं है और आप लोग भी चेक जरूर कीजिएगा। अगर आपके पास आता है दोबारा से Resubmit का तो आप लोग Instagram पर मैसेज जरूर कीजिएगा या स्क्रीनशॉट जरूर शेयर कीजिएगा और धीरे धीरे सारे लोगों के पास Resubmit का ऑप्शन आ जाएगा। तो अभी के लिए तो आया नहीं है और जैसे ही मेरे पास आता है तो हम आप लोगों को दोबारा से बताएंगे किस तरीके से आपको Resubmit करना है, पूरा प्रोसेस हम आपको बताएंगे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगर आपको किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम है, अगर आप पर्सनली पूछना चाहते हैं तो Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं और आप लोग Telegram को जरूर ज्वाइन कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको वहां से मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।